एक तीसरी तरह की डायबिटीज़ जो होती है that is known as the gestational diabetes mellitus, जो प्रेगनेंसी में डायबिटीज़ होती है। स्पेशली जो महिलाएं जिनके पेरेंट्स के अंदर डायबिटीज़ होती है, they are very prone to develop diabetes. जब वो प्रेग्नेंट होती हैं तो उनको विशेष ध्यान रखना होता है। पहली बात तो प्रॉपरली रेगुलर वॉक करते रहें, वेट पे ज़्यादा ध्यान दें कि वेट ज़्यादा इंक्रीज ना हो, अपनी खान पान को इस तरह से रखें जिससे कि ज़्यादा कैलोरी उनको ना लेनी पड़े, एक एक नॉर्मल अमाउंट में कैलोरी लेते रहें, जंक फूड वगैरह ना खाएं, रेगुलर वॉक रखें और समय समय पर अपना शुगर चेक कराते रहें डॉक्टर से मिलकर, जो उनके गायनेकोलॉजिस्ट हैं, टाइम से टाइम चेक कराते रहें, जिससे कि आ, हमें शुगर का पता चल सके। क्योंकि आज के युग में, आज के टाइम में gestational diabetes भी इसी तरह से बढ़ती जा रही है जैसे कि टाइप टू डायबिटीज़ बढ़ती जा रही है। क्योंकि आजकल की जो महिलाएं भी हैं उनका भी लाइफ स्टाइल उस हिसाब से चेंज हो रहा है जो पहले नहीं था, क्योंकि फिजिकल इनएक्टिविटी बहुत बढ़ती जा रही है। हम लोग छोटी छोटी चीज़ों को भी नहीं कर पाते हैं, जैसे कि आजकल खाना बनाने की मशीन भी आ गई है तो हमें कुछ करना ही नहीं पड़ता, बस सिर्फ बैठे बैठे खाते रहिए। तो प्रेगनेंसी के टाइम में इंसुलिन रेजिस्टेंस के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, इसलिए हमें चाहिए कि हम रेगुलर वर्क करते रहें, रेगुलर वॉक करते रहें, खान पीन पर ध्यान रखें, जंक फूड ना खाएं, हाई कैलोरी डाइट ना लें, तो इससे हमें gestational diabetes में भी बचा जा सकता है।